देखिए, पिछले 3-4 महीनों में कुछ नहीं हुआ। पिछले 3-4 महीनों में विश्वास और अविश्वास का खेल हुआ। शिवराज सिंह चौहान को लेकर पिछले एक साल में वही माहौल बनाया गया था वहां पर मध्य प्रदेश में, जो योगी आदित्यनाथ को लेकर 2022 में बनाया गया था कि ए.के.
अच्छा।
शर्मा को अरविंद कुमार शर्मा को, जो गुजरात कैडर के आईएएस अफसर थे, उनको मोदी जी ले आए हैं यहाँ पर, अब वो नेक्स्ट सीएम होंगे।
हम्म।
पिछड़ों की हालत बड़ी खराब है, पिछड़े जो है वो स्वामी प्रसाद मौर्य वगैरह सब अखिलेश यादव के साथ मिल गए हैं, केशव प्रसाद मौर्य को सीएम बनाया जाएगा।
हम्म।
और हिंदू जो बदमाश हैं उनके खिलाफ कुछ हो नहीं रहा है, मुसलमान बदमाश सारे अंदर किए जा रहे हैं और ब्राह्मणों की नहीं सुनी जा रही है, ठाकुरों की चल रही है। योगी आदित्यनाथ ठाकुर हैं, जबकि वो एक संत हैं और कभी जात बिरादरी तो मैंने उनके मुंह से कभी इस तरह के शब्द भी नहीं सुने, कभी नहीं सुने इस तरह की बातें उनसे।
हाँ, हाँ। कभी नहीं सुना।
तो विश्वास का खेल होता है। हाई कमान ने विश्वास दिखाया योगी आदित्यनाथ में और योगी आदित्यनाथ शानदार सफलता हासिल कर पाए, जबकि सारा विपक्ष एक हो गया। इस बार उत्तर प्रदेश में ऐसा होता नहीं था, मतलब बड़ी जबरदस्त रही एक तरह से।
बिल्कुल।
मायावती तो बिल्कुल साफ ही हो गई और बाकी जितने छोटे मोटे दल थे, इवन बीजेपी के भी कुछ नेता टूटकर उधर चले गए, उसके बावजूद भी शानदार एब्सोल्यूट मेजोरिटी की सरकार योगी आदित्यनाथ की बनी। तो मध्य प्रदेश को लेकर भी यही कहानियां चल रही थी। जब से सिंधिया जी इधर आए थे तब से यही माहौल बनाया जा रहा था कि शिवराज सिंह चौहान तो बस गए, अब तो बस कोई दूसरा ही सीएम बनेगा, यहाँ फला को बना देंगे, नरेंद्र तोमर को बना देंगे, उनको बना देंगे।
हम्म।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि शायद हो सकता है कि पिछले 4-5 महीने पहले की ही बात हो। 4-5 महीने पहले ही प्रधानमंत्री खुद जाते हैं और मंच से शिवराज सिंह चौहान को मामा कहकर संबोधित करते हैं और उनके बारे तारीफ करते हैं उनके कामकाज की, और एक तरीके से क्लीन कह देते हैं, खुला संदेश दे देते हैं कि साहब इन्हीं के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
हम्म। हाँ।
देखिए, नतीजों के बाद तो क्या हो ये कोई नहीं जानता, ये तो पार्टी के अपने विवेक पर है वो कैसे काम करेगी, लेकिन जनता के बीच तो कम से कम ये मैसेज देना होता है।
बिल्कुल।
इसमें कांग्रेस ने भी बड़ी कोशिश की है मैसेज देने की कि शिवराज सिंह चौहान की स्थिति डावाडोल है, हाई कमान इनसे खुश नहीं है, इनको बदला जा सकता है, ये बदला जा सकता है, पूरा मैसेज देने की कोशिश की गई।
हाँ, हाँ।
लेकिन वो मैसेज उससे उतना क्लियर नहीं था जितना loud and clear Narendra Modi का वो मैसेज था कि भाई हम मामा जी पे भरोसा करते हैं, उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है और बीच में जो बात बीजेपी ने एक तरीके से एक बहुत अच्छे टूल की तरह इस्तेमाल की कि जो कमलनाथ की सरकार 18 महीने की यहां चली थी, उसने एक सैंपल दे दिया लोगों को कि ये साहब कैसे काम करेगी। तो लोगों को ये लगा कि अरे भाई जो 15 साल से यहाँ काम चल रहा था ये तो एकदम से बीच में से रुक गया सारा कुछ, सारी चीजें जिस तरीके से स्मूथली चल रही थी और डेवलपमेंट होता हुआ नजर आ रहा था, सारे काम ठीक तरीके से चल रहे थे, तो जनता ने उस एक 18 महीने के जो बीच में पीरियड आया उसमें ये चीजों को समझ लिया।
ठीक बात। हम्म।
और फिर रही सही कसर तो ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस पाले में आ जाने से हो गई।
हाँ,
जो कुछ कुछ इलाकों में जहां वीकनेस थी बीजेपी की, ग्वालियर वगैरह जो इनका इलाका है, बाकी चंबल एरिया, तो वहां पर निश्चित रूप से अब सिंधिया पूरा जोर लगा ही रहे हैं।
पूरा चंबल एरिया।
तो पिछले 4-5 महीनों में ये मैसेज क्लियर हो गया कि बीजेपी अब एक हो गई है। बीजेपी ने अपना सीएम कैंडिडेट सीएम बदलने का फैसला कर लिया है। उत्तराखंड की तरह कोई प्रयोग नहीं यहाँ पर होने जा रहा है। और अब तो देखिए, आप बात करेंगे किसी से, वो आपको ये भी कहेगा कि चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ही बनेंगे, चाहे वो 2024 में बने।
हाँ।
देखिए, इसमें महिलाओं के लिए बहुत कुछ है। इसमें वो बढ़ा दिए गए हैं स्लैब, वो तो मेरे ध्यान नहीं रहा एग्जैक्ट कितने बढ़ा दिए गए हैं। इतने लाख से बढ़ाकर 1.25 लाख कर दिया गया, जिसका 1.25 लाख था उसे बढ़ाकर 1.5 लाख कर दिया गया, 1.5 लाख को बढ़ाकर 2 लाख कर दिया गया। इसके अलावा जो शिवराज चौहान ने ये कह दिया कि साहब हम सारी बहनों को लखपति बनाएंगे और इसके अलावा सबको पक्के आवास देंगे।
हाँ,
तो देखिए, महिलाओं के लिए बहुत एक बड़ी घोषणा है ये, और इसमें कोई शक नहीं है कि दूसरे स्टेट्स में भी कई बार ये चीजें देखने में आई हैं कि महिला जो हैं बहुत बड़ी संख्या में बीजेपी की साइलेंट वोटर बन चुकी है। जैसे दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की साइलेंट वोटर महिलाएं हैं बहुत बहुत बड़ी संख्या में। देखिए आप दिल्ली में मैंने बहुत माहौल देखा है, ऐसे बहुत लोग हमारे अड़ोस पड़ोस के बहुत सारे लोग हैं, कहीं किराएदार रहते हैं, कुछ रहते हैं, तो उनके लिए राशन पानी ये सब चीजें फ्री मिलना, पानी बिजली इसमें छूट मिल जाना बड़ी बात है, क्योंकि महिला को घर का बजट मैनेज करना होता है।
है सर।
तो उसमें क्या हुआ है कि ये चीजें सामने आई हैं कि महिलाएं जो हैं, भले उनका पति किसी भी पार्टी को कहेगा आपको इसे वोट देना है, या बेटा कह रहा है कि नहीं माँ तुम्हें इसको वोट देना है, क्योंकि सब अपने अपनी तरह से सोचते हैं, लेकिन महिलाएं अपने घर को, अपने परिवार को, अपने बच्चों के फ्यूचर को, इन सब चीजों को बड़ा ध्यान से देखती हैं और उनके लिए उनको बहुत किसी की वादों पर बातों पर भरोसा भी बहुत जल्दी हो जाता है।
ठीक बात।
महिलाएं जो हैं वो हमारी और आपकी तरह उतना चीजों को नाप तोल कर नहीं देखती कि ये इसने पिछली बार क्या कहा था, इस बार क्या कहा था। उन्हें दिखता है कि यार प्रत्यक्ष रूप से जो हो रहा है कि अकाउंट में पैसे आ रहे हैं ना, 1500 रुपए महीना या 1000 रुपए महीना अकाउंट में आ रहे हैं ना पैसे, इस बात को बड़ा मैटर करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई जो गरीब आदमी है उसके लिए बड़ी बड़ी बात होती है ये, आप समझ लीजिए, इसमें बहुत बड़ा है कि। और सबसे देखिए इसमें मेन बात क्या होता है, इसमें जिसे जैसे किसान का जो पैसा आता है उसमें किसान सम्मान निधि है, और इसमें लक्ष्मी लाडली बहना योजना, नाम अलग अलग हो सकते हैं उसमें, लेकिन इसमें क्या होता है कि महिलाओं के अंदर एक थोड़ी सी एक ऐसी मानसिकता होती है कि मैं किसी भी तरह घर के खर्च में कैसे योगदान करूं अपना। ये हर महिला के अंदर होता है।
हाँ, सबल हो जाती है, मतलब सशक्तिकरण तो है, ये रियल सशक्तिकरण है।
ये सशक्तिकरण भी है, ये सशक्तिकरण भी है। देखिए, हर महिला नौकरी नहीं कर सकती, हर महिला जो है वो सीटेट का एग्जाम क्लियर नहीं करती, हर महिला टीचर नहीं बनना चाहती, हर महिला जो है वो सरकारी नौकरी नहीं कर सकती या यूपीएससी की तैयारी नहीं कर सकती। आज भी इस देश में जो मिडिल क्लास हैं, लोअर मिडिल क्लास हैं, या गरीबी रेखा से नीचे जो लाइफ जिनकी है अभी भी, हालांकि मैं बहुत ये दुखद चीजें हैं कि आज भी गरीबी रेखा नाम की एक चीज इस देश में एग्जिस्ट करती है, ये बड़ा दुखद है इतने आजादी के इतने साल बाद भी। लेकिन अगर ऐसी कोई चीजें हैं तो देखिए उन महिलाओं के अंदर एक इच्छा रहती है कि मैं किसी भी तरीके से अपने परिवार में Contribute करूं। हालांकि इस बारे में कुछ फिल्में भी बनी जिसमें यह कहा गया है कि महिलाएं जो हैं वो बराबर की हिस्सेदार हैं। अगर आप घर चला रही हैं, बच्चों को पाल रही हैं, उन्हें पढ़ा रही हैं, तो अपने बच्चों को अगर आप पढ़ा रही हैं तो आप समझिए ट्यूशन के पैसे बचा रही हैं। आप कपड़े खुद धो रही हैं तो आप वॉशिंग मशीन के पैसे बचा रही हैं, धोबी के पैसे बचा रही हैं, तो प्रेस कपड़े खुद कर ले रही हैं तो उसमें आप धोबी के पैसे बचा ले रही हैं।
ठीक।
तो महिलाएं इस तरह से Contribute करती हैं। अगर किसी महिला को 1500 रुपए मिल जाते हैं महीने में, उसके बच्चे का बर्थडे है, वो उसके बच्चे के जन्मदिन के लिए कुछ अपने पास से अगर वो गिफ्ट दे देती है, तो उस महिला के लिए इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। अपने अगर किसी महीने उसके पति की आमदनी कम हुई, मजदूरी नहीं मिली, या रिक्शा चलाने का काम करता है, सब्जी बेचने का काम करता है, उसे आमदनी नहीं हुई, तो उसके लिए ये एक बहुत बड़ी बात है कि उसकी महिला घर की कम से कम उसके पास इतने पैसे हैं कि वो आटा दाल चावल चार चीज जो सरकार उसे दे रही है, उसके अलावा भी कुछ चीजें अपने बच्चों के लिए, सब्जी, हरी सब्जी या कोई बिस्किट या पॉपकॉर्न, कोई ऐसी चीजें उनके लिए खरीद ले।
मैसिव।
तो ये एक बड़ी बात है, ये छोटी चीज नहीं है। इसलिए सभी स्टेट्स में आपने देखा होगा कि जितनी भी ये योजनाएं लाते हैं या घोषणा पत्रों में रखी जाती हैं, उनमें ज्यादातर वुमेन सेंट्रिक ज्यादा होती है। सबसे ज्यादा मुश्किल घोषणाएं क्या होती हैं, किसी की भी घोषणा देख लीजिए, जो नौकरियों वाला पंगा है ना, सबसे ज्यादा मुश्किल ये है। मध्य प्रदेश में ऐसे किया है कि एसटी वालों के लिए अलग से एक रखा है, एससी के लिए जो है वो उसको टारगेट करते हुए अलग टारगेट बनाया गया है, दूसरों के लिए अलग है, ओबीसी के लिए अलग है, इस तरीके से रखा गया है। लेकिन आप समझिए कि ये सरकार के हाथ में नहीं होता है सब कुछ। पता लगा कि किसी कोई एक बंदा कोर्ट में पहुंच गया तो पता लगा 5000 नियुक्तियां रुक गई, उसी चक्कर में वो 3 साल रुकी हुई है।
हाँ, होता ही होता है।
तो ये जो चीजें हैं ये सरकार के भी हाथ में नहीं है, इसमें कोर्ट कचहरी तरह तरह कानून पेचीदगियां हैं। लेकिन महिलाओं वाला बड़ा आसान है, महिलाओं के खाते में पैसे डाल दो, अकाउंट पहले खुले हुए हैं सबके, जिनके नहीं है वो खुलवा लेते हैं, आजकल कोई दिक्कत नहीं है। ये एक मुझे लगता है कि जो गेम चेंजर आप बात कह रहे हो, ये वास्तव में जो लाडली बहन योजना है, इसको लेकर शिवराज सिंह चौहान ने, मैंने देखा है कि पब्लिसिटी भी बहुत की है, दिल्ली के अखबारों तक में उन्होंने विज्ञापन छपवाए हैं बड़े बड़े।
नहीं वो
हाँ, वो तो ठीक है, हालांकि धान की फसल का इतना वैल्यू मध्य प्रदेश में नहीं होता है, लेकिन गेहूं के मामले में तो निश्चित रूप से मध्य प्रदेश ने पिछले 15 सालों में बड़ी क्रांति की है। शिवराज सिंह चौहान को मैं तो इस बात के लिए बिल्कुल बधाई देना चाहूंगा। यहाँ दिल्ली में भी आप जाएंगे ना किसी भी मॉल में, तो वहां पे लिखा रहता है, जो आटे वाला सेक्शन होता है जहां पे आटे की बोरियां रखी रहती है, उस पर लिखा रहता है मध्य प्रदेश के गेहूं से बना।
हाँ। हाँ, एमपी का है। हाँ। हाँ।
ये छोटी मोटी चीज नहीं है ये।
क्रांति तो की।
कभी हरित क्रांति हुई थी जब कभी 70s में शुरू हुई थी, उसके बाद से मेरा मानना है कि ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है। दूसरे स्टेट्स कोई कर नहीं पाया इसे, इवन उत्तर प्रदेश ने भी कोशिश की है, लेकिन अभी उत्तर प्रदेश भी नहीं कर पाया है कि ऑर्गेनिक खाद का इस्तेमाल करना और वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करना, फर्टिलाइजर्स का यूज कम से कम कर देना।
हाँ।
हरियाणा के भिवानी में मेरे चाचा जी रहते हैं, वो ये कहते थे कि हमारे यहाँ का जो गेहूं हम पैदा करते हैं अपने यहाँ का, वो गेहूं तो हम मार्केट में बेच देते हैं और हम घर पे खाने के लिए मध्य प्रदेश का आटा मंगाते हैं, मध्य प्रदेश का गेहूं मंगाते हैं।
ये हर जगह हो रहा है।
केंद्र सरकार को इसे अपने एक ब्रांड के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए था और कम से कम जहां बीजेपी की सरकार है वहां इसके लिए बड़े पैमाने पर कोशिशों की जरूरत है। मुझे नहीं पता कि मध्य प्रदेश के किसान अभी फर्टिलाइजर का इस्तेमाल गेहूं में करते हैं या नहीं, हो सकता है करते भी हों, लेकिन मध्य प्रदेश की ब्रांडिंग पिछले 10-15 सालों में ऐसी हुई है कि साहब यहाँ के जो किसान हैं वो खाद का इस्तेमाल नहीं करते, वर्मी कंपोस्ट या फिर जो ऑर्गेनिक खाद वैसी होती है पत्तों से बनी हुई, उसका इस्तेमाल करते हैं।
बिल्कुल।
ये एक छोटी मोटी चीज नहीं है, बड़े काम हुए हैं और उन कामों का जो नतीजा है वो सामने भी आया है। लोगों ने 1, 2, 3, 4 बार चीफ मिनिस्टर चुना है शिवराज सिंह चौहान को, ये बड़ी बात है। और एक बात और मैं आपको बताना चाहूं, मैं शुरू में भी उसका जिक्र करना चाहता था, ये एक इत्तेफाक ही है कि इन 3 राज्यों के चुनाव एक साथ होते हैं, लगभग एक बेल्ट में है ये, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एक बेल्ट है ये, यू शेप में इस तरह से आप जाएंगे तो तीनों स्टेट एक साथ मिले हुए हैं।
जी। हाँ।
मध्य प्रदेश तो, छत्तीसगढ़ तो मध्य प्रदेश का हिस्सा था ही पहले। तो इन तीनों में मैं आपको बताऊं कि मुझे इनका जो राजनीतिक ट्रेंड है, यहाँ का जो वोटिंग ट्रेंड है, मुझे पता नहीं क्यों बिल्कुल सिमिलर लगता है। आप 2018 में चले जाइए, तीनों में एक साथ कांग्रेस आ जाती है, एक जैसी ही हवा चलती है यहाँ पर।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो पता नहीं इस बार लोग कैसे कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस आ रही है।
हाँ, हाँ, हाँ।
मुझे तो लग रहा है कि जिस तरह से राजस्थान में माहौल बन रहा है, जिस तरीके से मध्य प्रदेश में बन रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि छत्तीसगढ़ में भी कुछ कहानी पलट जाए। अब तक लोग ये कहा करते थे कि साहब जहां पर हैवी पोलिंग होता है वहां बीजेपी जीतती है, जहां मतदान प्रतिशत ज्यादा होता है।
जी। हाँ।
लेकिन इन बस्तर की 20 सीटों पे पिछली बार के मुकाबले 3 या 4% कम मतदान हुआ है, जो मैंने भास्कर की रिपोर्ट पढ़ी है यहाँ पर।
हाँ। जी, जी, जी।
तो उस पर आप फिर कैसे कहेंगे कि वहां नहीं हो रहा है? लेकिन इसका मतलब यह है कि एंटी इनकम्बेंसी है, लोग सरकार से नाराज हैं।
हाँ। बिल्कुल।
तो ये जरूरी नहीं है कि भाजपा का वोट ही कम वोटर कम बाहर निकला है। हो सकता है कि सरकार के समर्थन में ज्यादा उत्साह ना हो लोगों को लेकर, हो सकता है कि इसी वजह से भी। और देखिए, अगर इस, मैं तो सबसे बड़ा रिफ्लेक्शन इन चीजों का कहाँ मानता हूँ, मैं अमित शाह को ट्रेस करता रहता हूँ। किसी भी मुद्दे पर अमित शाह ने क्या कहा है, ये पूरी बीजेपी का स्टैंड होता है। बस्तर की जो 20 सीटों का मतदान हुआ, उसके 2 दिन बाद मध्य प्रदेश में एक कार्यक्रम में उन्होंने ये कहा है अमित शाह ने कि पर पहले चरण के मतदान से स्पष्ट है कि हम वहां भी एब्सोल्यूट मेजोरिटी की सरकार बनाने जा रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ।
तो अमित शाह कह रहे हैं तो कुछ ना कुछ रिपोर्ट्स उनके पास आई होंगी। अमित शाह तो बहुत चीजों को परख, हाँ बिल्कुल, वो अलग तरह से सर्वे उनका चलता रहता है अपना।
हाँ, उनका तो अपना, उनकी भी अपनी एक टीम है, वो तो है ही।
तो मुझे लगता है कि इन तीनों स्टेट्स में नतीजे सिमिलर आने वाले हैं। पता नहीं क्यों मुझे छत्तीसगढ़ की ये बात हजम नहीं हो रही है कि वहां कांग्रेस एक तरफा जीतेगी। अगर कांग्रेस देखिए इस बार वहां पर आती भी आगे, तो आपने देखा होगा अभी कुछ हाल ही में सर्वे आए हैं छत्तीसगढ़ में, उन सर्वेज में भी ये दिखाया गया है कि बहुत अंतर कम हुआ है। 15 सीटें आई थी बीजेपी की, बीजेपी को इस बार 35-36 तक सीटें मिल रही हैं।
हाँ।
उन सर्वेज में भी सर्वे कह रहे हैं कि बीजेपी बढ़ रही है।
बिल्कुल।
ये देखिए, मध्य प्रदेश में फीडबैक लेना उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का कैडर सबसे मजबूत है, चाहे वहां उनकी सरकार रहे या ना रहे। मध्य प्रदेश में सबसे मजबूत कैडर माना जाता है बीजेपी का। जैसे कि राजस्थान में माना जाता था, कभी केरल में साउथ में बहुत अच्छा मजबूत कैडर हुआ करता था बीजेपी का, उत्तर प्रदेश में भी बहुत मजबूत स्थिति में हुआ करता था।
हाँ, वो तो है।
वो तो 20-25 साल मायावती अखिलेश यादव रहे तो वो सब चीजें बिगड़ गई। तो मध्य प्रदेश में हमेशा कैडर स्ट्रोंग रहा है और पिछले लगभग 2003 से लेकर अब तक लगभग 20 साल तो हो ही गए हैं कि बीजेपी की सरकार रही।
जी।
बीच में अगर एक थोड़े बहुत समय के लिए अगर निकाल दिया जाए, हाँ, तो बीजेपी को ये सब चीजें पता है कि क्या हमने कर दिया है, क्या हमें करना बाकी है, कहाँ हम कमजोर हैं।
हाँ, मोटा मोटी।
और देखिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया का आना भी, कुछ लोग कुछ भी कहते रहे, लेकिन उनका आना तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ा एक प्रभाव तो छोड़ेगा ही।
ऐसे।
ज्योतिरादित्य सिंधिया भी ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई आपने मुझे लाकर कोई गलती नहीं की। और सबसे मेन चीज है कि हाँ, क्योंकि और देखिए, जब भी किसी चीज के लिए कोई सौदा होता है ना, तो उसके लिए पहले आप दाम चुकाते हैं, फिर उसके बाद आपको माल डिलीवर होता है।
हाँ, जिस हिसाब से काम कर रहे हैं।
ऐसा नहीं होता कि आप माल डिलीवर हो जाए फिर आप उसके 10-5 दिन बाद आप पैसा दें, ऐसी चीजें तो बहुत कम होती हैं, बहुत कम चीजों में। लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने सिंधिया से बिना कुछ भी अपेक्षा रखे हुए उन्हें तुरंत लिया था। पहले उन्हें राज्यसभा में भेजा था, उसके बाद उनके सारे लोगों को एडजस्ट किया था जिन्हें वो लेके आए थे, 20-22 लोगों को, उन सबको टिकट दिए गए, उपचुनाव लड़वाए गए, उन्हें जितवाया भी गया। तो जितना सब कुछ बीजेपी ने दिया है ज्योतिरादित्य सिंधिया को, तो वो निश्चित रूप से उसका रिटर्न भी देना चाहेंगे। और मैंने कुछ अखबारों में आर्टिकल पढ़े, इंडियन एक्सप्रेस ने एक रिपोर्ट छापी है कि जो महाराज हैं वो घर घर घूम रहे हैं, पहले महाराज घर घर नहीं घूमते थे।
अब मैं वही कह रहा हूं कि मुझे और जितन
तो ये कह रहे हैं, कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि उन्होंने अपना मोबाइल नंबर वहां पे बंटवा दिया है लोगों में, और किसी को भी कोई फीडबैक है तो सीधा ज्योतिरादित्य सिंधिया ही फोन उठाते हैं।
हाँ, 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 मैं
बिल्कुल सही बात है ये तो। इसका तो जवाब मैंने आपको पहले भी दिया है कि जिस तरह से ज्योतिरादित्य सिंधिया को एडजस्ट किया गया है और उन्हें पहले दिया गया सब कुछ, हिमंत बिस्वा शर्मा से ज्यादा अच्छी पोजीशन में सिंधिया आए हैं पार्टी में। हिमंत बिस्वा शर्मा को तो केवल एक स्वास्थ्य मंत्री मिले थे, स्टेट के स्वास्थ्य मंत्री बने थे वो तो, उनके जो सर्बानंद सोनोवाल थे उनके साथ वो जो है एक साधारण मंत्री की तरह रहे थे। लेकिन सिंधिया को तो उनके परिवार, उनके घराने का मान सम्मान देखते हुए, उनके परिवार के बीजेपी के साथ रिश्तों को देखते हुए, तो उन्हें तो बड़ा सम्मान दिया पहले से ही। तो निश्चित रूप से ज्योतिरादित्य सिंधिया जो इस समय कर रहे हैं वो उनका जो है उनकी मेरा मानना है कि कुछ इलाकों में तो कम से कम 27-28 सीटों पर उनकी निजी प्रतिष्ठा दांव पर है, इसमें कोई शक नहीं है। और आप ये मत भूलिए कि सिंधिया 2019 का लोकसभा चुनाव हारे हुए हैं, उन्हें इस बार लोकसभा चुनाव भी लड़ना है और लोकसभा चुनाव 5-6 महीने दूर है, तो उन्हें उसका ग्राउंड भी अपना तैयार करना है, उन्हें लोगों के बीच में भी जाना है।
हाँ।
वो गुना से लड़ेंगे, ग्वालियर से लड़ेंगे, कहाँ से लड़ेंगे ये तो मुझे पता नहीं है इस बार, लेकिन बहुत सारी चीजें तैयारियां चल रही हैं। पारिवारिक मसला है, उनकी बुआ जी मंत्री थी यहाँ पे यशोधरा, तो परिवार का टच बीजेपी से ज्यादा है।
हाँ, हाँ।
मैं आपको बताऊं, महारानी विजयराजे सिंधिया थी बीजेपी में, इनकी बड़ी वाली बुआ जी हैं वो वसुंधरा, वो बीजेपी में है।
हमेशा से, हमेशा से।
एक इनके पिता को छोड़ के सभी लोग तो बीजेपी से जुड़े रहे हैं यहाँ पर, बहुत आज से नहीं, 40-50 साल से। देखिए मेरा मानना है कि ABC है। ए कैटेगरी में मैं राजस्थान को रख रहा हूँ, बी कैटेगरी में मैं मध्य प्रदेश को रख रहा हूँ, सी कैटेगरी में छत्तीसगढ़ को रख रहा हूँ।
अच्छा।
राजस्थान में तो कोई डाउट है ही नहीं है, और मुझे मत हाँ, और उसे तो अब चर्चा करने वाली भी कोई बात नहीं है।
क्या बात। नहीं, उसमें तो कोई नहीं।
लेकिन मध्य प्रदेश में भी बी कैटेगरी में मैं वो वाली नहीं रख रहा हूँ जो 2018 वाली स्थिति है कि 101 उनकी आ गई, 99 उनकी आ गई, वो वाली स्थिति नहीं होगी। और जो सर्वेज कह रहे हैं, सर्वे में मैंने देखा है कि 125, 127, 132 तक भी कुछ सर्वे सीट दे रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को।
हाँ।
तो मैं मानता हूं कि 125 से कम सीटें बीजेपी की मध्य प्रदेश में नहीं आनी चाहिए। हालांकि मैंने मध्य प्रदेश को भी उस तरीके से मैंने लिया नहीं था, मैं राजस्थान में काफी, मैं कुछ पत्रकार साथियों के अपने सहयोग की वजह से ज्यादा रहा, लेकिन अभी पिछले 5-7-10 दिन में जो मैंने मध्य प्रदेश के रिपोर्ट्स लेनी शुरू की, अभी मेरे एक साथी पत्रकार हैं, उन्होंने, मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने अभी एक बड़ा लंबा चौड़ा इंटरव्यू भी किया है शिवराज सिंह चौहान का, बड़ा 2-3 अखबारों में छपा है वो, काफी लंबा इंटरव्यू।
हाँ, बिल्कुल।
तो उन्होंने कहा कि शिवराज सिंह चौहान, उनकी टीम, सभी लोग जो है कॉन्फिडेंट हैं कि बीजेपी एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ यहाँ आ रही है, कोई झोल वाली बात है नहीं, तो जरूरत नहीं है कि वो अखिलेश यादव या मायावती की मान मुनव्वल करनी पड़े, <laughs> वो स्थिति आएगी नहीं।
नहीं वैसे अब
नमस्कार।
अगर आपको हमारी video पसंद आई तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।